हेलो मित्रों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं रेकी ग्रैंड मास्टर साहिल मल्होत्रा आपके लिए रेकी आयुर्वेद के संबंध में अनेकों वीडियो व टिप्स दिया हूँ, जिससे अपनाकर अपने जीवन सुखमय खुशहाल बना सकते हैं। तो आज मैं बालों के संबंध में वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जिसका बाल टूट जाता है, झड़ जाता है, उसके लिए अचूक घरेलू नुस्खे लाया हूँ। तो बाल अत्यधिक झड़ने टूटने की मुख्य वजह क्या है? तनाव। आज हमारे देश में हर एक स्त्री पुरुष तनाव की ज़िंदगी जी रहे हैं, खुशहाल ज़िंदगी नहीं जी पा रहे हैं, जिसके कारण बालों पर उसका अधिक प्रभाव पड़ता है और बाल टूटना झड़ना चालू हो जाता है। हार्मोन्स की समस्या, जिसकी हार्मोन्स मुख्यतः जिसको थायराइड की बीमारी, उसका हार्मोन्स बिगड़ जाता है, जिसके कारण बाल झड़ने लग जाता है। खान पान, अत्यधिक तेल मिर्च मसाले का उपयोग करते हैं, जिससे बालों को सही पोषण नहीं मिल पाता। तीसरा, बालों में अत्यधिक प्रयोग करना, विभिन्न तरह का केमिकल युक्त शैम्पू, तेल, साबुन का बार बार उपयोग करने से उसका नेचुरल गुण समाप्त होते जाते हैं। आजकल तो मेहंदी और कलर अपनाए जा रहे हैं, जिससे बाल सफ़ेद व टूट रहे हैं। डेंड्रफ डेंड्रफ या रूसी होने की वजह से भी बाल कमज़ोर हो जाते हैं और टूट कर गिरने लग जाता है। प्रोटीन की कमी, प्रोटीन की कमी की वजह से भी बाल टूटने लग जाते हैं। ये तो थे बाल टूटने की मुख्य वजह। अब इसका बाल टूटने के रोकने का उपाय, आपको एक कप नारियल का दूध लेना है। नारियल के दूध आपको कच्चे नारियल को फोड़कर उसे किसी मिक्सी या किसी चीज़ से कद्दूकस करके उसका तेल जैसा दूध निकलेगा, दूध जैसा निकलेगा, उस दूध को अपने सिर पर धीरे धीरे मसाज करना है और मसाज करने के बाद आधा से एक घंटा के लिए छोड़ देना है। ऐसा आपको हफ्ते में एक से दो बार प्रयोग करना है, जिससे बाल आपका मजबूत होगा व बालों को पर्याप्त मात्रा में विटामिन ई मिल सकेगा। साथ ही प्रोटीन, मिनरल्स बालों को मिलेगा तो बाल जड़ से मजबूत हो जाएगा और टूटना बंद हो जाएगा। दूसरा प्रयोग 10 से 12 नीम की सूखी पत्तियाँ लेना है, उसको पानी में रात भर डुबाना है और डुबाने के बाद उस नीम की डालियों को निचोड़ कर पानी को अपने बालों में लगाना है। ऐसा करने से उसका रूसीपन, बालों का रूखापन दूर हो जाएगा और बाल नरम हो जाएगा, क्योंकि नीम में एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद है जो डेंड्रफ से लड़ने में मदद करता है, वह बालों को सही रखता है। आपको तीसरा प्रयोग करना है नीम। नीम का तो प्रयोग कर लिए, मेथी के बीज, दो चम्मच मेथी के बीज लेना है, उसमें चार चम्मच दही और एक अंडा डालना है और चारों को अच्छी तरह से मिक्स करके मेथी के बीज को किसी मिक्सी में पीसकर दही अंडा चारों को मिला लीजिए। मेथी के बीज को रात भर भिगोना, भिगोने के बाद उसे मिक्स मिक्सी में पीसना है। चारों को मिलाकर अपने बालों में अच्छे तरीक़ा से धीरे धीरे मसाज करना है और उसके एक घंटे के बाद आपको वहीं छोड़ देना है और एक घंटे के बाद अपने बाल को किसी अच्छे शैम्पू से धोएं। शैम्पू बार बार बदले नहीं, शैम्पू का एक ही प्रयोग दो से तीन मंथ करने के बाद ही चेंज करना चाहिए। बार बार बदलने से उसका रूखापन, बाल टूटना शुरू हो जाता है। ये थे आयुर्वेदिक नुस्खे जिसे अपनाकर अपने बाल को लंबे मजबूत बना सकते हैं। धन्यवाद। मैं वाचिंग।